नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Computer की पहली पीढ़ी First Generation Of Computer, पहली पीढ़ी के Computer की विशेषताएं तथा पहली पीढ़ी के Computer के फायदे व नुकसान के बारे में विस्तार से जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि पहली पीढ़ी के Computer क्या है। पहली पीढ़ी के Computer First Generation of Computer सन 1946 से 1956 तक के Computer को प्रथम पीढ़ी की श्रेणी में रखा गया है। पहला इलेक्ट्रॉनिक Computer सन 1946 में बनाया गया था। इसका नाम एनियाक रखा गया था। एनियाक का पूरा नाम electronic numerical integrator and computer है। एनियाक को जेपी एकर्ट तथा जे डब्ल्यू मॉचली ने बनाया था। इसे वैक्यूम ट्यूब से बनाया गया था। इस पीढ़ी के Computer को बनाने के लिए हजारों वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था, जिससे इसका वजन और आकार काफी बड़ा होता था। इसको रखने के लिए काफी बड़े कमरे की जरूरत पड़ती थी। इसका भार इतना ज्यादा होता था कि इन्हें एक स्थान पर रखने के बाद दूसरे स्थान पर ले जाना काफी मुश्किल होता था। प्रथम पीढ़ी के Computer को ऑपरेट करना बहुत ही कठिन था, क्योंकि इसको ऑपरेट करने के लिए कई ऑपरेटर की आवश्यकता होती थी और ऑपरेटर्स को उस Computer की भाषा का ज्ञान होना आवश्यक होता था, जो काफी बड़ी चुनौती थी। इस पीढ़ी के Computer में मशीनी लैंग्वेज तथा असेंबली लैंग्वेज का उपयोग किया गया था। प्रथम पीढ़ी के Computer को ऑपरेट करने के लिए काफी ऊर्जा की जरूरत पड़ती थी, जिसकी वजह से Computer बहुत ज्यादा हीट उत्पन्न करते थे, इसलिए उसमें एयर कंडीशन का उपयोग किया जाता था। प्रथम पीढ़ी के Computer की स्पीड की बात की जाए तो स्पीड के मामले में भी काफी स्लो होते थे। इनको एक गणना को पूरा करने में काफी समय लगता था। इसके द्वारा दिया गया आउटपुट पूरी तरह से सही भी नहीं होता था, जिससे काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। प्रथम पीढ़ी में एनियाक के अलावा कई Computer का भी निर्माण हुआ। प्रथम पीढ़ी के कुछ कंप्यूटर्स के नाम इस प्रकार हैं: EDSAC, electronic delay storage automatic calculator, UNIVAC, universal automatic computer, UNIVAC एक, आईबीएम सात सौ एक, आईबीएम छह सौ पचास, मार्क फर्स्ट, मार्क सेकंड इत्यादि। प्रथम पीढ़ी के Computer की विशेषताएं, features of first generation of computer. इस पीढ़ी के कंप्यूटरों का आकार काफी बड़ा हुआ करता था और पहली पीढ़ी के Computer काफी धीमी गति के होते थे तथा इसके साथ-साथ इस पीढ़ी के कंप्यूटरों की कुछ विशेषताएं भी थी, जो इस प्रकार हैं। प्रथम पीढ़ी के Computer स्टोरेज के रूप में मैग्नेटिक टेप का उपयोग करते थे। इस पीढ़ी के Computer इनपुट तथा आउटपुट के लिए पंच कार्ड का उपयोग करते थे।
यह Computer काफी मात्रा में बिजली की खपत करते थे। पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग सर्किट के रूप में किया जाता था। इन कंप्यूटरों की स्पीड काफी कम होती थी, अर्थात यह किसी इंस्ट्रक्शन को पूरा करने में काफी समय लेते थे। प्रथम पीढ़ी के Computer के लाभ, advantage of first generation computers. pratham pidhi ke computer में वैक्यूम ट्यूब, निर्वात नली का उपयोग किया गया क्योंकि उस समय इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के नाम पर केवल यही उपलब्ध थे। वैक्यूम ट्यूब का यूज करके इलेक्ट्रॉनिक Computer बनाना संभव हो पाया। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में पंच कार्ड का उपयोग इनपुट देने तथा आउटपुट प्राप्त करने के लिए किया गया था। इन Computer में डेटा स्टोर करने के लिए मैग्नेटिक ड्रम का यूज किया जाता था। pratham pidhi ke computer के हानियां, disadvantage of first generation of computer. इस पीढ़ी के Computer आकार में बहुत बड़े होते थे। इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना बहुत कठिन था। ये Computer काफी ऊर्जा की खपत करते थे। इस वजह से इसमें हीट भी ज्यादा मात्रा में उत्पन्न होता था, जिससे एयर कंडीशनर का उपयोग करना अनिवार्य होता था। यह कम विश्वसनीय होते थे। इन कंप्यूटर्स को बनाने में काफी खर्चा आता था। इनमें निरंतर रख-रखाव करना पड़ता था। इनकी स्पीड भी काफी धीमी होती थी। इन कंप्यूटर्स में मशीनी भाषा का उपयोग होता था। इसको ऑपरेट करने के लिए कई ऑपरेटर की जरूरत पड़ती थी। इनके दिए गए आउटपुट शत प्रतिशत सही नहीं होते थे। इनमें प्रोग्रामिंग कैपेसिटी भी लिमिटेड होती थी। इस पीढ़ी के Computer काफी महंगे हुआ करते थे, जिससे आम आदमी इसे नहीं खरीद सकता था। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस विषय पर आर्टिकल पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।